इस सेक्टर के कोटक महिंद्रा बैंक को कुछ दिन पहले तक बड़ा जटका लगा जब RBI ने इसे ऑनलाइन और मोबाइल बैंकिंग चैनल से नएक रांकों को जोड़ने से रुप गया है। इसके अलाबा बैंक नए क्रेडिट कार्ड भी नहीं जारी कर सकता है। इसके चलते 25 अप्रेल को बैंक के शेयर 11 फीजदी और फिर 26 अप्रेल को 2 फीजदी टोग है। इसे लेकर अशनीर ग्रोवर ने कोटक महिंद्रा बैंक पर कटाउच किया है। अशनीर ग्रोवर का मजाग उडाते विका कि बैंक से टेक नहीं हो रही है। फिटनेस से बैंकिंग नहीं हो रही। पोटक बैंक के खिलाफ रवी आई का फैसला पिछले 2 साल में बैंक के IT सिस्टम में खामिय के बाद आया है। अशनीर ग्रोवर के ट्यूट पर यूजर धड़ा-धड़ अपनी प्रतिक्रिया दी रही है। एक यूजर ने लिखा है कि आर्वी आई तक्नीकी दोर को पेड़ा कर देगा। यूजर ने आगे लिखा कि आर्वी आई अभी भी उसी इन लाला जी स्टाइल बैंकिंग तक्नीकी से जुड़े हुए है। जबकि पुराने नए इस सिस्टम के तक्नीकी के अच्छे नहीं चलते हैं। यूजर ने लिखा है कि किसी सड़ी गली मानसिता वाले नेता बतलाओ के लिए बिलकुल भी तयार नहीं है। तो तक्नीकी का रास्ता आसान है। एक और यूजर ने आरवियाई को निशाने पले उसने लिखा पेटियम SDFC वैंग आई आई एफल फाइनेंस जेयम फाइनेंशियल से सेयर होल्डर का पैसा टुबाने के पाद अब आरवियाई ने कुटक महिंद्रा पैंग का शिकार किया है। खिलाल इस कबर में वस इतना ही।